चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाईया हो, या हो कोई भी घर का अन्ने समान, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलूड करिए बिग ब्लिस एप, बिग ब्लिस एप पहुँचाएगा सारा समान, दस मिनिट में, बिग ब्लिस एप है खुशियो युद जारी है, इस वज़े से दुनिया के कई देशों में गेहूं की आपूर्ती प्रभावित हुई है, असल में दोनों ही देश को गेहूं का गड़ कहा जाता है, ये दोनों ही देश दुनिया के कई देशों को गेहूं की आपूर्ती करते हैं, लेकिन युद की वज़े से गेहूं की ये अपूर्ती प्रभावित हुई है ऐसे में भारती के गेहूं की मांग दुनिया भर में बड़ी है और कई देशों में भारती गेहूं का निर्याद किया जा रहा है इस वज़े से देश के अंदर भी ये जो दाम में बढ़ोतरी देखी गई है वहीं मसला किसान MSP में गेहूं बेशने के बजाएब बजारों में अधिक कीमत पर गेहूं बेश रहे हैं लेकिन बदल ते घटना क्रमों के साथ ही अब किसान बजार में भी गेहूं बेशने से परहेस कर रहे हैं। बेशने के लिए रोक रहे हैं। मैं बता दें मौझूदर समय में गेहूं स्टोरिज करने की एक प्रमुक वज़े जहां आने वाले समय में बहतर दाम की संभावना है तो वहीं एक तरफ दूसरी वज़े MSP पर इसे बोनस भी है। असल में इस बार पंजाब और हर्याना में गेहूं की फसल मौसम की वज़े से खराब हुई है जिसके चलते गेहूं का दाना पुस्ट नहीं हुआ है। इस बीच किसानों ने MSP पर बोनस की भी मांग की हैं जिस पर अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ है। किसान उम्मीद कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में सरकार MSP पर बोनस की घोशना कर सकती है जो इसे देखते हुए किसान गेहु का स्टोरेज करने को प्रात्मिक्ता दे रहे हैं तो बड़ी खबर में अब भी बस इतना ही लेकिन और बड़ी अपडेट्स के लिए आ बने रहे हैं Market Times TV के साथ मुझे दीजिए जाज़त नमस्कार तांके इस दौर में आपको नहीं जानवार बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा समान आपके घर दस मिनट के अंदर तो रंट डाउनलोड करें बिग ब्लिस हैप खुशियों की अपनी दुकाः